नमस्कार दोस्तों, मेक ऑसम में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम फरवरी का दूसरा भाग लेके आए हैं। पहला भाग अपलोड कर दिया गया है, अगर आपने नहीं देखा तो आप पहले भाग एक देखिए। चलिए करंट अफेयर की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमेशा की तरह श्रद्धांजलियाँ देखिए। डी मंजुनाथ का निधन हो गया, ये कर्नाटक विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष थे। अकेडमी पुरस्कार विजेता यानी कि ऑस्कर पुरस्कार विजेता किर्क डगलस का निधन हो गया। ये निर्माता, निर्देशक और अभिनेता थे हॉलीवुड फिल्मों में। कलकत्ता की मशहूर पहली कैम्बर डांसर जिन्हें मिस शेफाली के नाम से जाना जाता था, आरती दास का निधन हो गया। जाने माने फिल्म इतिहासकार और क्रिकेट पत्रकार राजू भारतन भी काल के गर्भ में समा गए। वयोवृद्ध लेखक और शिक्षाविद गिरिराज किशोर का भी निधन हो गया। वेडल रॉड्रिक्स फैशन डिजाइनर थे, इनकी भी अब डेथ हो चुकी है। अब देखिए महत्वपूर्ण दिवस। दूसरे सप्ताह में दो महत्वपूर्ण दिवस है कवर करने की। आप चिंता मत कीजिएगा, मैं फरवरी के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस है उन्हें फोर्थ पार्ट में कवर कर दूंगा, जैसे जनवरी के माह में किया था। तो देखिए, विश्व दलहन दिवस मनाया गया दस फरवरी को, और दलहन के उत्पादन में पहले नंबर पर है मध्य प्रदेश, सबसे अग्रणी। विश्व रेडियो दिवस ये तेरह फरवरी को मनाया गया, क्योंकि तेरह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस को यूनाइटेड रेडियो की स्थापना हुई थी। बारह फरवरी को डार्विन दिवस मनाया गया, चार्ल्स डार्विन की जयंती पर। डार्विन इवोल्यूशन की थ्योरी इन्होंने दी थी। ये ब्रिटिश वैज्ञानिक थे और इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है, कई बार एग्जाम में पूछी जाती है, origin of species. Origin of species यानी कि प्रजातियों का उद्भव कैसे हुआ, ये आप ध्यान में रख सकते हैं इनके बारे में। अब देखिए, भारतीय फर्म है एक जे एस आर डायनामिक्स, इन्होंने वायु से ज़मीन पर मार करने वाली एक मिसाइल बनाई है खगांतक, स्वदेशी है ये हमारी। तो पूछा है इसकी मारक क्षमता कितनी है, तो इसकी मारक क्षमता है एक सौ अस्सी। और खगांतक को डिफेंस एक्सपो जो लखनऊ में हुआ उसमें भी डिफेंस एक्सपो में इसको प्रदर्शित किया गया था खगांतक को। जिंदल साउथ वेस्ट स्टील की कंपनी है, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है, तो आप फोटो में देख सकते हैं ऋषभ पंत क्रिकेटर को इन्होंने बनाया है अपना ब्रांड एम्बेसडर, और ऋषभ पंत उत्तराखंड के हैं। विश्व इस्पात संघ ने आंकड़े जारी किए हैं जिसमें भारत इस्पात के उत्पादन में कौन से स्थान पर आ गया है, तो भारत तीसरे से आ गया है दूसरे स्थान पर, और हमने पीछे छोड़ा है जापान को, जो कि जापान अब है तीसरे नंबर पर, और पहले पर अब भी है चीन। चीन हमसे नौ गुना ज़्यादा उत्पादन करता है स्टील का। अंतरिक्ष में कितने दिन व्यतीत करने के बाद अंतरिक्ष यात्री क्रिस्टीना कोच धरती पर लौटी, तो ये अमेरिका की अंतरिक्ष यात्री है और ये धरती पर लौट आई है दो सौ तीन सौ अट्ठाईस दिन के बाद। इन्होंने दो सौ अट्ठासी दिन का अंतरिक्ष में रहने का रिकॉर्ड था पैगी विटसन के नाम, उसको इन्होंने तोड़ दिया है। पैगी विटसन ने दो सौ अट्ठासी दिन अंतरिक्ष में बिताए थे और छः फरवरी को इनका यान लैंड हुआ कजाकिस्तान में। इन्होंने यानी कि क्रिस्टीना कोच ने जेसिका मीर के साथ मिलकर स्पेस वॉक भी किया था। जेसिका मीर स्पेस वॉक किया था दो हज़ार उन्नीस में, तो ये भी ध्यान रखिएगा।
किस बैंक ने आंध्र प्रदेश सरकार को विकास परियोजनाओं के लिए थ्री बिलियन यूएस डॉलर का ऋण देने की पेशकश की है? तो ये बैंक है एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक यानी कि ए आई आई बी। इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में और इसके अध्यक्ष हैं जीन लिकन। जीन लिकन है ए आई आई बी बैंक के अध्यक्ष। एमएसएमई मंत्रालय ने स्फूर्ति को लॉन्च किया है। इसमें एफ का मतलब क्या है? तो स्फूर्ति है ट्रेडिशनल जो हमारी इंडस्ट्री है, यानी कि भारत में जो परंपरागत उद्योग है जैसे बांस, शहद, खादी वगैरह, इनको वित्तीय सहायता देने के लिए बनाया गया है स्फूर्ति को। तो इसका फुल फॉर्म है scheme of fund for regeneration of traditional industries. तो इसका एफ का मतलब हो गया यहाँ पे फंड यानी कि कोष। आप यहाँ देख सकते हैं scheme of fund for regeneration of traditional industry. Shri Ram Janmabhoomi Teerth Kshetra के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है के पराशरन को, और ये पेशे से वकील हैं के पराशरन। और अब ये अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर का आवर्सी करेंगे और उसका संचालन करेंगे। आंध्र प्रदेश के पहले दिशा पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो ये जो दिशा पुलिस स्टेशन है ये मुख्यतः बनाए गए थे बलात्कार के मामलों को निपटने के लिए और बच्चों के खिलाफ यौन शोषण के जो मामले हैं उनको निपटाने के लिए। ये बना है राजमहेंद्रवरम यानी कि राजमुंद्री में। ये पूर्वी गोदावरी जिले में है आंध्र प्रदेश के। और आंध्र प्रदेश के C M Y S R Reddy और गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन, याद रखते हैं। आंध्र प्रदेश ने पहली फल ट्रेन भी चलाई है, फल ट्रेन, और ये चली है तड़ीपत्री रेलवे स्टेशन से। विश्व का पहला बुलेट प्रूफ हेलमेट किस देश द्वारा विकसित किया गया है? तो ये बनाया है हमारे देश भारत ने। भारत के पुणे में स्थित कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग के प्रोफेसर यानी कि अनूप मिश्रा ने बनाया है। मेजर हैं ये अनूप मिश्रा, प्रोफेसर ने गलत बोल दिया, मेजर नहीं अनूप मिश्रा, फोटो में आप देख सकते हैं। और ये जो बना है हेलमेट, ये एक प्रोजेक्ट है अभेद, इसके तहत बनाया गया है। अभेद के तहत हमने भाभा कवच भी बनाया था जो कि एक बुलेट प्रूफ जैकेट थी। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री यानी कि आयुध निर्माण बोर्ड और मेधानी ने मिलकर, मिश्र धातु निगम लिमिटेड ने मिलकर बनाया था भाभा कवच को, ये भी आप ध्यान रखिएगा। देश का पहला ग्लास फ्लोर ब्रिज किस शहर में बना है? तो इसमें क्या होगा, जो पुल होगा उसका फर्श होगा वो पारदर्शी होगा पूरी तरह से, जिस पर लोग जब चलेंगे तो ऊपर से नदी के दर्शन कर पाएंगे। ये बना है ऋषिकेश में, ऋषिकेश। समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी कि M P E D A यानी कि marine products export development authority जो कि कोची में है, ने 2500 करोड़ रुपए की एक अनुमानित परिव्यय देश के कितने मछली पकड़ने वाले बंदरगाहों के उन्नयन और आधुनिकीकरण का प्रस्ताव किया है? तो इनका आधुनिकीकरण किया जाएगा पच्चीस, पच्चीस बंदरगाह है जिनका आधुनिकीकरण किया जाएगा 2500 करोड़ रुपए से। एम पी ई डी ए ने ये पैसे इसके लिए अलॉट किए हैं। मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये शुरू की है मनोहर लाल खट्टर की सरकार, हरियाणा सरकार ने। सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के गवर्नर हैं। इस स्कीम में होगा क्या? इसमें ये होगा कि जिस परिवार की वार्षिक यानी कि सालाना आय एक लाख अस्सी हज़ार से कम है और पाँच एकड़ से भूमि कम है, उस किसान को गरीब माना जाएगा और उन्हें छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे सालाना, जिसमें दो दो हज़ार की तीन किस्तें होंगी। ये हरियाणा सरकार ने शुरू किया है। कौन सा राज्य पच्चीस रुपये में सब्सिडी युक्त भोजन उपलब्ध कराने के लिए एक हज़ार कुटुंब श्री होटल की स्थापना करेगा? तो ये करेगा केरल राज्य। पिनरई विजयन की सरकार है, आरिफ मोहम्मद खान केरल के गवर्नर हैं। और इसी प्रकार की एक योजना शिव भोजन योजना महाराष्ट्र ने भी चलाई थी। अरुण थरी जल विद्युत परियोजना है, किस देश की है ये? तो ये है नेपाल की। नेपाल की परियोजना है, इसको भारत सपोर्ट कर रहा है। भारत ने सौ बिलियन सौ बिलियन नेपाली रुपीस दिए हैं, नेपाली रुपीस दिए हैं, ध्यान रखिएगा, कोई डॉलर नहीं दिए हैं। और इसकी क्षमता कितनी होगी? इसकी क्षमता होगी 900 मेगावाट की इस परियोजना की। और इसको कहाँ बनाया गया है? तो नेपाल की एक जगह है सखुआ सभा जिला, वहाँ पर बनेगा। के पी शर्मा ओली नेपाल के प्रधानमंत्री हैं और विद्या देवी भंडारी यहाँ की राष्ट्रपति हैं। अभी अभी नेपाल में हमारे राजदूत बने हैं विनय मोहन कवात्रा, पिछली वीडियो में कवर किया था विनय मोहन कवात्रा। किस देश ने 2014 में लगाए गए प्रतिबंधों को समाप्त करते हुए हाथी के शिकार के लिए लाइसेंसों की नीलामी शुरू कर दी? तो ये किया है अफ्रीकी देश बोत्सवाना ने। बोत्सवाना एक लैंड लॉक कंट्री है। तो इस फैसले पर काफ़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आलोचना हुई है बोत्सवाना की। इनका मानना है कि हाथियों के शिकार से रोजगार पैदा होगा। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं मोकवित्सी मासिसी और गेबेरोन है यहाँ की राजधानी, गेबेरोन। इसके अलावा आप देखिए हाथी जो है हमारे तीन तीन स्टेट का राजकीय पशु है, केरल, कर्नाटक और Jharkhand. Ease of living index और म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2019 किस मंत्रालय ने शुरू किया? तो ये शुरू किया है आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। कौन सा मेट्रो रेल भारत में दूसरा सबसे बड़ा नेटवर्क बन गया है? तो पहला कौन सा है? दिल्ली है, और दूसरा बना है हैदराबाद। हैदराबाद मेट्रो 69 किलोमीटर से भी बड़ा हो गया है और इसको बनाया है लार्सन एंड टूब्रो कंपनी ने। इसके अलावा एक भोपाल मेट्रो भी है जिसको भोज मेट्रो जिसका नाम कर दिया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक 10 फरवरी से 14 फरवरी 2020 तक किस विषय के अंतर्गत वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन करेगा? तो ये आयोजन करेगा, इसका विषय होगा सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम। आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं। रोजर काहन जिनका निधन हो गया, इसकी प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या है? तो इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है द बॉय ऑफ समर, यानी कि ऑप्शन ए।
किस देश ने 27 राष्ट्रों के अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता गठबंधन के शुभ आरंभ की घोषणा की? तो ये की है अमेरिका ने। ये इस बात को सुनिश्चित करने के लिए बनाया गया है कि प्रत्येक देश में अल्पसंख्यकों को वो सारे अधिकार दिए जाएं जो वहाँ के आम नागरिक को मिलते हैं। ओलंपिक टॉर्च रिले शुरू करने वाली महिला एथलीट कौन बनी? तो ये बनी है ग्रीस की एना कोराकाकी। ग्रीस, क्योंकि ग्रीस में ये सम्मान इसलिए मिला क्योंकि अठारह सौ छियानवे में पहली बार ग्रीस में ओलंपिक शुरू हुए थे और ग्रीस की अभी अभी नई प्रधानमंत्री बनी है। पहले क्रियाकोस मित्सोताकिस थे, अभी बन गई है एकातेरिनी, काफ़ी लंबा नाम है, एकातेरिनी सकेला राउपोउलोउ। मेगा इंडस्ट्री प्रदर्शनी इंजन एक्सपो 2020 का छठा संस्करण कहाँ पर हुआ? तो ये छठा संस्करण हुआ है गुजरात के वडोदरा में। तो याद रखिएगा गुजरात का वडोदरा। और यहाँ पर गुजरात का जो सीएम है विजय रूपाणी हैं और आचार्य देवव्रत गवर्नर हैं। इसके अलावा गुजरात में तीन नृत्य भी हैं, जान लीजिएगा, भवई, तिप्पाणी, तिप्पाणी और पधार। ये फेमस है काफ़ी और एग्जाम में पूछे भी जाते हैं तीन नृत्य, भवई, तिप्पाणी और पधार। तैतीस, तेईसवां, सॉरी, तेईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन का आयोजन किस शहर में हुआ? तो ये हुआ है मुंबई में और इसका विषय रखा गया है इंडिया 2020 डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। बेलगाम दौड़ रहे ऑटो पर नकेल कसने के लिए उत्तर प्रदेश के किस शहर की पुलिस ने ऑपरेशन नकेल शुरू किया? तो ये गाजियाबाद पुलिस ने शुरू किया ऑपरेशन नकेल। भारतीय बैडमिंटन कोच को प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति कोच लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया। तो ये कौन से कोच हैं? तो ये हैं पुलेला गोपीचंद। तो ओलंपिक समिति की अगर बात की जाए तो इसका हेडक्वार्टर है लॉजेन में, जो कि है स्विट्जरलैंड में शहर, और थॉमस बाक हैं इसके आईओसी के head Thomas Bach. Hindustan aeronautic limited ने लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर बनाने की मंजूरी मिल गई है एचएएल को। तो ये जो हेलीकॉप्टर है किस हेलीकॉप्टर की जगह लेंगे? तो ये हमारे चेतक और चीता जो हेलीकॉप्टर हैं काफ़ी पुराने हो गए हैं, अब इनकी जगह लेंगे लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर। इसके अलावा हम तीन हेलीकॉप्टर हमने खरीदे हैं अमेरिका से, चिनूक, रोमियो और अपाचे। इसके अलावा एक रूस से खरीदा है कोमोव हेलीकॉप्टर हमने, ये भी याद रखिएगा। और हेलीकॉप्टर समिट कहाँ हुआ पहला? वो हुआ देहरादून में। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अर्धशतक बनाने वाले सबसे युवा क्रिकेटर कौन बने? तो ये बन गए हैं नेपाल के कुशल मल्ला। इन्होंने पंद्रह ये पंद्रह वर्ष की आयु में ये खिताब अपने नाम किया। पंद्रह वर्ष और तीन सौ चालीस दिन की आयु थी इनकी। इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है रोहित पोडेला का, जिनकी आयु थी सोलह वर्ष और तीन सौ छियालीस दिन। किस देश ने अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप जीत लिया है? तो ये जीता है बांग्लादेश ने और भारत को फाइनल में हराया। दक्षिण अफ्रीका में ये खेला गया था और बांग्लादेश इस बार इसका विजेता रहा। बांग्लादेश में रीवा गांगुली दास हमारी राजदूत हैं।
कैबिनेट ने एयर इंडिया की सहायक अलायंस एयर को भारत और किस देश के बीच उड़ान शुरू करने की मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी मिली है श्रीलंका को। श्रीलंका के बीच ये प्लान हवाई जहाज़ उड़ा पाएंगे अलायंस एयर। इसके लिए हमारे उड्डयन मंत्रालय का एक रूल है पाँच बटा बीस। इसका मतलब है पाँच वर्ष का आपके पास अनुभव होना चाहिए और कम से कम बीस विमान होने चाहिए, तभी आप अंतर्देशीय फ्लाइट उड़ा पाएंगे। लेकिन एयर अलायंस एयर के पास ये दोनों ही चीज़ नहीं है, फिर भी इन्हें अनुमति मिल गई है। राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया दस फरवरी को, जिस दिन दलहन दिवस मनाया जाता है उसी दिन। इसमें बच्चों के आंत में कीड़े ना लगे इसके लिए बच्चों को एक दवाई खिलाई जाती है, एल्बेंडाजोल। एल्बेंडाजोल ये दवाई बच्चों को खिलाई जाती है। नसीम शाह टेस्ट मैच में हैट्रिक लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज बन गए हैं। ये किस देश के हैं? तो ये है पाकिस्तान की, और इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है आलोक कपाली का, जो कि बांग्लादेश के स्पिन गेंदबाज थे। नसीम शाह की आयु है सोलह वर्ष और आलोक कपाली की आयु थी उन्नीस वर्ष। ये रिकॉर्ड 2003 में आलोक कपाली ने बनाया था और अब 2020 में इसे तोड़ दिया है नसीम शाह ने। माउंट एकांकागुआ को फतेह करने वाली दुनिया की सबसे युवा पर्वतारोही कौन बनी? ये बनी है काम्या कार्तिकेयन। माउंट एकांकागुआ है अर्जेंटीना में, जिसकी राजधानी है ब्यूनस आयरस। माउंट एकांकागुआ दक्षिणी अमेरिका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। दसवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप किसने जीती? तो ये जीती है हरियाणा ने। हरियाणा ने हराया स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को फाइनल में, यानी कि भारतीय खेल प्राधिकरण को। प्रणाश बैलिस्टिक मिसाइल है, इसकी स्ट्राइक रेंज कितनी है? तो ये देखिए, ये सरफेस टू सरफेस मार करने वाली मिसाइल है, इसकी रेंज है अभी 200 किलोमीटर। इससे पहले एक बैलिस्टिक मिसाइल हमारे पास थी प्रहार, जिसकी रेंज थी 150 किलोमीटर। ये काफ़ी कम थी, इसलिए हमने ये निर्णय लिया और प्रणाश को बनाया है डीआरडीओ ने। जी सतीश रेड्डी है डीआरडीओ के हेड। लद्दाख और जम्मू कश्मीर को एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत किस राज्य के साथ जोड़ा गया है? इसको जोड़ा गया है तमिलनाडु के साथ। और अन्य जोड़े भी देखिए, इनमें पंजाब को आंध्र प्रदेश के साथ जोड़ा गया है, उत्तराखंड को कर्नाटक के साथ, केरला को हिमाचल के साथ और दिल्ली को सिक्किम के साथ जोड़ा गया है, राजस्थान को असम के साथ। ये एक दूसरे के सांस्कृतिक विकास में योगदान देंगे, एक दूसरे की संस्कृति को समझेंगे, इसलिए इनको एक दूसरे से जोड़ा गया है। कौन सा शहर अपना पहला हॉर्नबिल त्यौहार मना रहा है? हॉर्नबिल त्यौहार वैसे नागालैंड में मनाया जाता है, लेकिन पहली बार मना रहा है त्रिपुरा। इसी से मिलता जुलता है हॉर्नबिल, पक्के पागा हॉर्नबिल। तो पक्के पागा हॉर्नबिल मनाता है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। और त्रिपुरा ने इस बार मनाया। त्रिपुरा के विप्लव देव कुमार है सीएम और रमेश बैंस है गवर्नर। अब देखिए ऑस्कर विजेता, सर्वश्रेष्ठ फिल्म रही पैरासाइट, दक्षिणी कोरिया की फिल्म। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री रेनी जेलवेगर जुड़ी फिल्म के लिए और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे जोकर फिल्म के लिए जोकिन फिनिक्स। बोग जो बोग जून हो, इन्हें सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर चुना गया पैरासाइट फिल्म के लिए। और सबसे अच्छी एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म रही हेयर लव। टॉय स्टोरी फोर को मिला है एनिमेटेड फीचर फिल्म का अवार्ड।
Tata open Maharashtra tennis tournament में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? ये जीता है चेक गणराज्य के खिलाड़ी जेरी वेल्स ने और फाइनल में हराया बेलारूस के खिलाड़ी एगोर गेरासिमोव को। भारतीय सेना द्वारा विकसित दूसरे दुनिया के सबसे सस्ते गन शॉट लोकेटर का नाम क्या है? तो ये गन शॉट लोकेटर का नाम है पार्थ और इसको बहुत ही सस्ते में बनाया है, मात्र तीन लाख रुपए में। इससे पहले जो हम इस्तेमाल कर रहे थे वो पैंसठ लाख का था, तो वह काफ़ी सस्ता है। इसमें होगा क्या, ये गन शॉट लोकेटर अपने दायरे में आने वाले 400 मीटर की रेंज में कोई भी अगर आतंकवादी गन कैरी किए हुए है तो इसे ये डिटेक्ट कर लेगा। प्रीमियम बैडमिंटन लीग यानी कि प्रीमियर बैडमिंटन लीग बीपीएल 2020 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो इसको जीता है बेंगलुरु रैप्टर्स ने। बेंगलुरु रैप्टर्स पिछली बार भी इन्होंने ही जीता था और इस बार इन्होंने फाइनल में हराया है नॉर्थन ईस्टर्न वॉरियर को, ये ध्यान रखिएगा। अब भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर 2020 का पांचवां संस्करण हुआ है? तो ये भारत करता है यूके के साथ, यानी कि यूनाइटेड किंगडम, और इस बार ये हुआ ब्रिटेन के सेलेसबरी नामक स्थान पर। Salisbury, S A L I S B U R Y, Salisbury नामक जगह पर हुआ। नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड यानी कि जो नॉर्थ का क्षेत्र है उसमें जो कोलफील्ड की खोज करती है उस कोयला खनन में विकास के लिए एक अनुसंधान और विकास केंद्र स्थापित किया है। इसका नाम क्या है? इस अनुसंधान और विकास केंद्र का नाम है सरस। सरस। तमिलनाडु सरकार ने किस डेल्टा को एक संरक्षित कृषि क्षेत्र घोषित किया है? तो ये डेल्टा है कावेरी नदी का डेल्टा, और कावेरी नदी पर ही एक स्टेनले नामक झील है, मानव निर्मित स्टेनले। हुनर हाट का आयोजन देश भर में किस मंत्रालय द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है अल्पसंख्यक मंत्रालय द्वारा, और इसके मंत्री हैं मुख्तार अब्बास नकवी। इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है बलवा। बलवा। पुणे में आयोजित राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप किसने जीती? तो वैसे तो स्नूकर के फेमस खिलाड़ी पंकज आडवाणी हैं, लेकिन पंकज आडवाणी इस बार आदित्य मेहता से हार गए। पिक्चर आप देख सकते हैं आदित्य मेहता को, और इन्होंने फाइनल में पंकज आडवाणी को हरा दिया। और महिलाओं में देखा जाए तो कर्नाटक की विद्या पिल्लई ने फाइनल जीता और इन्हें अम्मी कमानी को हराया इन्होंने। राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान फरीदाबाद का नाम बदलकर किस राजनेता के नाम पर रखा जाएगा? तो ये हमारे वित्त मंत्री हैं अरुण जेटली, इनके नाम पर रखा जाएगा। फिरोज शाह कोटला का जो नाम है वो भी इनके नाम पर कर दिया गया है। विश्व यूनानी दिवस किसके सम्मान में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है? तो ये जयंती होती है हकीम अजमल खान की। ये यूनानी चिकित्सा के जनक थे और ये मनाया जाता है ग्यारह फरवरी को। ग्यारह फरवरी को जिस दिन होता है विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, तो ये ग्यारह फरवरी को मनाया जाता है। आयुष जो है उसमें वाई का मतलब यूनानी है।
F I H rising star of year 2019 के लिए किसे भारतीय खिलाड़ी को चुना है? तो एफ I H यानी कि फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी ने राइजिंग स्टार ऑफ ईयर चुना है भारत की मिजोरम की खिलाड़ी लाल रेम सियामी को। लाल रेम सियामी मिजोरम की है। और एफ I H के जो हेड हैं वो है भारतीय Narendra Batra. Narendra Batra F I H के हेड हैं। और 2023 में जो विश्व कप होगा हॉकी का वो भारत के दो शहरों में होगा, भुवनेश्वर और राउरकेला, यानी कि उड़ीसा के दो शहर हैं भुवनेश्वर और राउरकेला। बीदर किस राज्य में एक नया हवाई अड्डा बना है? तो बीदर और कलबुर्गी ये दोनों ही बने हैं कर्नाटक में। और केरल में एक नया हवाई अड्डा बना है जिसका नाम है कन्नूर हवाई अड्डा, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कन्नूर। इसके अलावा कर्नाटक का ही एक केम्पेगौड़ा हवाई अड्डा है, केम्पेगौड़ा, जिसको डेयर सर्विस मिली है, यानी कि जहाँ पर टूटे फूटे विमान रिपेयर किए जाएंगे। और इंदिरा गांधी हवाई अड्डा जो दिल्ली का, इसको वुमेन्स विद व्हील की सर्विस शुरू की है सखा कैब्स ने इंदिरा गांधी हवाई अड्डे पर। ये हवाई अड्डों के बारे में आप याद रख सकते हैं। और सौवां हवाई अड्डा था वो सिक्किम का पेकयोंग बना था, ये भी ध्यान रखिएगा। कंवलन एसओएस एक पुलिस ऐप है, किस राज्य की है? तो ये है तमिलनाडु राज्य की। इसमें ऐप में एक लाल बटन दिया होगा जिसको प्रेस करने पर तुरंत पुलिस पहुंच जाएगी और कार्रवाई होगी। तूफान सियारा का दूसरा नाम क्या है? तूफान सियारा अभी अभी आया है यूरोप में और इसका दूसरा नाम है सबीने, इसे सबीने भी कहा जा रहा है। पश्चिम बंगाल का चावल अनुसंधान केंद्र किस नाम से एक नई किस्म का चावल लेकर आया है? तो ये चावल है मुक्तोश्री। इसमें क्या होगा कि आम जो चावल होते हैं वो पश्चिम बंगाल की जो ज़मीन है वहाँ पे आर्सेनिक काफ़ी मात्रा में जहरीला होता है, आर्सेनिक काफ़ी, तो उसको सोख लेता है, लेकिन मुक्तोश्री इसको आर्सेनिक को ज़मीन से नहीं सोख पाएगा, जिससे बीमारियां लगने का खतरा कम होगा। विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है ग्यारह फरवरी को, जिस दिन यूनानी चिकित्सा दिवस होता है उसी दिन। कौन सा राज्य पहला राज्य बना है जहां फेसबुक ने महिलाओं को डिजिटल साक्षरता प्रदान करने के लिए वी थिंक डिजिटल कार्यक्रम शुरू कर दिया है? तो ये किया है उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे पहले वी थिंक डिजिटल। इसके तहत इनका लक्ष्य है कि एक लाख महिलाओं को डिजिटल साक्षर बनाया जाए। और उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण के लिए यानी कि माइग्रेटरी जो स्पीसीज हैं उनको बचाने के लिए तेरहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज किस शहर में आयोजित हुई? तो ये हुई है गांधीनगर, गुजरात के गांधीनगर में। और इसका जो शुभंकर है वो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, राजस्थान का राजकीय पशु पक्षी, जिसे गोडाउन भी कहा जाता है। ये देखिए यहाँ पर गांधीनगर लिखा भी है, इंडिया गांधीनगर। इसे आप थोड़ा पिक्चर से कहते हैं कि इंसान के जो याददाश्त है वो ज़्यादा रहती है। अगर आप एक फ़ोटो देख के किसी चीज़ को याद करते हैं तो वो लंबे टाइम तक आपको याद रखती है। इसीलिए मैं ज़्यादातर फोटोज़ इसमें डालने की कोशिश करता रहता हूँ। तो चलिए आगे देखते हैं, किस टीम को आईसीसी महिला चैंपियनशिप ट्रॉफी प्रदान की गई? तो ये प्रदान की गई है ऑस्ट्रेलिया की जो कप्तान है मेग लेनिन, उन्होंने इस ट्रॉफी को लिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने घातक कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी का आधिकारिक नाम है वो क्या रखा है? तो वो रखा है कोविड 2019, इनकी कोरोना वायरस डिजीज। और डब्ल्यू एच ओ के जो हेड हैं वो है टेड्रोस अधानम गेबेरियस, ये इथोपिया से हैं।
गोरेला पेंड्रा मरवाही ये अट्ठाईसवां राज्य, अट्ठाईसवां जिला बना है, सॉरी ये मध्य, ये छत्तीसगढ़ का जिला बना है, छत्तीसगढ़ का, और ये बिलासपुर से कटकर बनाया गया है, बिलासपुर से काट कर इसको बनाया गया है छत्तीसगढ़ से। एक पुस्तक है द एयर एक्ट 1981, इसको किसने लिखा है? तो इसको लिखा है हरियाणा के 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 खंडेलवाल ने। ये वायु प्रदूषण पर लिखी गई पुस्तक है। शीत, राष्ट्रीय शीतकालीन खेल का आयोजन 7 मार्च से किस स्थान पर होगा? देखिए फरवरी में ये हुआ था लद्दाख में, और मार्च 7 को ये होगा गुलमर्ग कश्मीर में। तैंतीसवां अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित होगा? तो अफ्रीकी संघ के जो अध्यक्ष हैं वो है सिरिल रामाफोसा, दक्षिणी अफ्रीका के प्रधान राष्ट्रपति, और ये होगा अदिस अबाबा में। अदिस अबाबा राजधानी है इथोपिया की, इथोपिया। और इथोपिया के तीन व्यक्ति काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। यहाँ के पीएम जो कि हैं अबी अहमद अली, जिनको शांति का नोबेल पुरस्कार मिला, और है जो प्रेसिडेंट है वो है पहली महिला प्रेसिडेंट इतिहास में इनकी, इथोपिया की, साले वर्क जेवड़े। और तीसरे व्यक्ति मैंने अभी अभी बताया था डब्ल्यू एच ओ के जो प्रेसिडेंट हैं टेड्रोस अधानम, वो भी इथोपिया से हैं। तो इथोपिया काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया। झारखंड की किस राजनीतिक पार्टी का भाजपा में विलय हो गया? तो ये पार्टी सबसे पहले बनाई थी बाबूलाल मरांडी, जो पहले सीएम थे झारखंड के, झारखंड विकास मोर्चा प्रजातांत्रिक, इसका विलय हो गया है भाजपा में। और अभी सरकार है हेमंत सोरेन की झारखंड मुक्ता मुक्ति मोर्चा पार्टी की। निम्नलिखित में से किसने तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल जीता है? एलन बॉर्डर जो ये पुरस्कार है, मेडल है, ये दिया जाता है ऑस्ट्रेलिया के साल के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को, और ये इस बार मिला है डेविड वार्नर को, डेविड वार्नर। और महिलाओं में दिया जाता है जो सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी होती है बेलिंडा क्लार्क पुरस्कार, और ये मिला है एलिसे पेरी को इस बार। किसे कानून और न्याय मंत्रालय में न्याय विभाग के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये बने हैं वरुण मित्रा, न्याय विभाग में सचिव। पवन हंस, ये हमारी हेलीकॉप्टर निर्माता कंपनी है, इसके अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हैं संजीव राजदान, संजीव राजदान इसके सीएमडी बने हैं। अखिल भारतीय शतरंज महासंघ के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है अजय पटेल को, और जो अगर सचिव पूछ लिया जाए तो वो हैं भरत सिंह चौहान। दुबई में आयरन मैन ट्रायथलॉन 17.3 को पूरा करने वाला पहला नेत्रहीन एथलीट कौन बना? इसमें देखिए तैरना भी होता है, दौड़ना भी होता है और साइकिल भी चलानी होती है, तो काफ़ी मुश्किल होता है। इसको जीता इस बार निकेत दलाल, इन्होंने इसको पूरा किया है। इमारा, इमारा ये ब्रांड है, इसके ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बॉलीवुड अभिनेत्री बनी है करीना खान, इमारा की ब्रांड एम्बेसडर, याद रखिएगा। भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस किसकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सरोजनी नायडू की जयंती पर, जिसने भारत की कोकिला भी कहा जाता है। प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर किस केंद्रीय मंत्री के नाम पर रखा गया? तो ये रखा गया सुषमा स्वराज जी के नाम पर, और विदेश सेवा संस्थान का नाम भी इनके नाम पर है। हरियाणा में इनका जन्म हुआ, अंबाला में, इसलिए अंबाला बस स्टैंड का नाम भी इनके नाम पर कर दिया गया है। किस राज्य ने अंगोफा हुम्बा, इसके तहत क्या होगा कि जो चावल है उसकी खेती को प्रमोट किया जाएगा, तो ये कार्यक्रम किस राज्य ने चलाया? तो ये चलाया है मणिपुर ने। एन बीरेन सिंह यहाँ के सीएम हैं और नजमा हेपतुल्ला मणिपुर की गवर्नर हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस भारतीय नौसेना जहाज को राष्ट्रपति के रंग दिए हैं, यानी कि प्रेसिडेंट कलर? तो ये आईएनएस शिवाजी जहाज को मिला है। और जो करमवीर सिंह हैं हमारे नौसेना के अध्यक्ष हैं, चौबीसवें अध्यक्ष हैं करमवीर सिंह, चौबीसवें नंबर के अध्यक्ष हैं। किस भारतीय मूल के राजनेता को ब्रिटिश सरकार में वित्त मंत्री बनाया गया है? तो कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार है, यहाँ वित्त मंत्री बने हैं ऋषि सुनाक और प्रीति पटेल बनी हैं गृह मंत्री, ध्यान रखिएगा। और बोरिस जॉनसन है प्राइम मिनिस्टर ब्रिटेन के। किस राज्य ने बीमारियों कम तापमान प्रतिरोधी रबड़ R I I four two nine किस्म विकसित की है? तो ये विकसित की है त्रिपुरा ने। विप्लव देव कुमार यहाँ के सीएम हैं और रमेश बैंस गवर्नर हैं। इसी के साथ वीडियो समाप्त होती है। Thank you for watching Make Awesome. मिलते हैं भाग नंबर तीन में, तब तक के लिए गुड बाय।